नवस्कार बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में मैं हूँ शेव ग्रीज दुबे तुरी के छिलके की सब्जी जो कि नोच अघ्रीर अधैक तरीके से बाग पतली वाली लेना हैं जाता मं भाड़ वाली यह नहीं लेने इस तरीके की होने स्वाब दुरी सृग है और इस के चिलके की बहुत प्यारी सब्जी बनेंगी इस तरीके की होने चुछ है शॉप्ट, धनिय पाउडर, नाबाग, किचिनिंग मसाला, राचिली पाउडर, सोरी, ग्रीन चिली, टमाटो, धनिय चॉप, ओनियन, जीरा, गरम मसाला, और यह छिलके, जो आप लोगों बता है कि हम छिलकी की सब्ची बनाएंगे, तो यह छिलके हैं, जो इसको हम अच्छे से हम धो लेंगे एक बार, धोने के बाद में इसको हम अच्छा सा हाथ सा रगण गएगे, ताकि इस तरीके से दो के उसका पानी हटा देंगे, इसको ग्रीन चिल्ली एक टी स्कूर, ग्रीरा पास साथ ग्राम, ग्रीन चिल्ली दस ग्राम, ओनियन पचास ग्राम, यह छिलके, जो कि हम ने पारिपारि काट लिये, तुरीके छिलके और आप लोगों बता है कि शॉप्ट वाली लेंगे, तो बहुत अच्छी सब्जी बनती हैं, इसकी और हल्दी डाली हमने हाप टीज स्कून और इस तरीके से हलका सा पकाएंगे फिर इसको हम ढग देंगे हलके पानी के चीटे डालके ताकि अच्छे से हमारे छिलके की सब्जी पागी जाए और यह एकदम ड्राई रहती है खाने में काफी टेश्टी लगती है नवस्कार बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में में उशेफ ग्रीज दुबे और आज बनाऊंगा मैं तुरी के छिलके की सब्जी जो कि तुरी हमने लिया है इसको हमने छील लिया है इसके छिलके की सब्जी बनाई यह देखिए और यह छिलके जो कि हमने यह देखिए इस इस तरीके से इसका हम टमाटर डालेंगे थोड़े से और ये हमारी सब्ची कीसी हल्दी तो तो थोड़ी दर पकाएंगे रडचिली पाउडर हाफ हाफ टी स्कून कोरेंडर पाउडर हाफ टी स्कून गरम मसाला बनफ़ोटी स्कून लेमन जूस एक निबू के एक पीस डालना है जो कि हम एक लेमन में तीन पीस बनाते है उसका एक पीस ने चोड़ा हमने और यह हमारी करीफ दो सो ग्राम बनेगी सब्जी तुरी के छिलगे की सब्जी काफी टेश्टी लगती काफी अच्छी लगती जरू ट्राइब करना एक बात बहुती बड़िया है तो यह हमारी सब्ची रेड़ी है तो आप चले सर्फ करेंगे और इस तरीके से आप लोग बना सकते काफी बढ़ी है लगती जरूर ट्राइब करना तुरी के छिलगे की सब्ची करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग कैसे लगी और आप लोग ना अगर हमारा चैनल सब्क्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लिजिए और बैल आइकन को जरूर दबातीजे ताकि जब भी वीडियो डालेंगे तो आप लोग अपडेट में जाएंगे और आप लोग में लिंक दे दूँगा काफी अटेम की जाकर चेक कर लिएगा